आज MPPSC ने इतने लंबे इंतज़ार के बाद अपना रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया है और MPPSC 2021 का रिजल्ट आज उसकी वेबसाइट पर आप देख सकते हैं। तो ये हमारे पास पीडीएफ है जिसमें हम लोग बात करेंगे कट ऑफ के बारे में, क्या कट ऑफ आई है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रिजल्ट जो है बिल्कुल 2019 की तरीके से आया है, ठीक है। 2019 का रिजल्ट जिस तरीके से दो पार्ट में दिया था उन्होंने, उसी तरीके से 2021 वाला भी रिजल्ट उन्होंने वैसा ही दिया है। मतलब दो लिस्ट ए और बी बनाए, ठीक है। जो ए लिस्ट वाले हैं उनका मामला जो है कोर्ट में नहीं है, जो बी वाले हैं वो तो मेंस एग्जाम देंगे, लेकिन अंतिम जो फैसला होगा वो कोर्ट के डिसीजन के बाद होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कैटेगरी जनरल की या अनारक्षित की बात किया जाए, एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए मेल और फीमेल दोनों क्राइटेरिया दी हुई है। तो यहाँ पे जो आरक्षित वर्ग की, सॉरी, जो अनारक्षित वर्ग की जो कट ऑफ आई है वो मिनिमम एक सौ चौवन आई है, यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों के लिए, ठीक है। उसी तरीके से एससी की जो कट ऑफ आई है वो 142 आई है, एसटी के लिए मेल और फीमेल के लिए 132, ओबीसी के लिए 148, मेल और फीमेल दोनों के लिए कोई डिफरेंस नहीं है, और ईडब्ल्यूएस सेक्शन के लिए 148 है। तो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ दोनों की 148 है। इसका मतलब कि यहाँ पे इन्होंने ओपन या फीमेल या ये कहें मेल और फीमेल दोनों के लिए जो कट ऑफ रखी है हर एक कैटेगरी में वो एक ही रखा है उन्होंने, ठीक है। जैसे यूआर का एक सौ चौवन मेल के लिए भी है और फीमेल के लिए भी है। तो ये तो मुख्य भाग ए, ए के लिए जो क्वालिफाई है उनके लिए। अब बी की बात कर लेते हैं हम लोग। ये जो कोर्ट के अधीन मामला है उनको भाग बी में उन्होंने रिजल्ट दिया है, और इसके लिए जो अनारक्षित वर्ग है, जो अनरिजर्व कैटेगरी है, उसमें ओपन यानी मेल और फीमेल के लिए कट ऑफ जो रखी गई है वो 146 रखी गई है। ओबीसी के लिए कट ऑफ 142। इसका मतलब इस कैटेगरी में अगर अनारक्षित की बात करें तो 146 मतलब जिनके भी मार्क 146 या 146 प्लस हैं वो जो है एलिजिबल है मेंस देने के लिए। और क्वेश्चन के रूप में बात करें तो जिनके भी क्वेश्चन 73 या 73 प्लस थे उनको जो है मेंस देने को मिलेगा।
ओबीसी में जिसके 71 या 71 से ज़्यादा क्वेश्चन सही थे, या ये कहें 142 या 142 से ज़्यादा नंबर आए हैं, वो लोग क्वालिफाई हुए हैं। तो ये जो रिजल्ट आया है बिल्कुल 2019 की रिजल्ट की तरीके से ही आया है 2021 का रिजल्ट। जिस तरीके से हम लोग को पता है कि 2000 का, 2019 का मेंस जनवरी 2023 डेट रखी गई है और 2021 के मेंस की डेट फरवरी 2023 रखी गई है। जितने भी छात्र इस परीक्षा में क्वालिफाई हुए हैं, जिनका मुख्य भाग ए या भाग बी में रिजल्ट आया है, वो दोनों के दोनों जो है वो मन लगा के मेंस की तैयारी करें और इसको अंतिम मौका ही समझें, क्योंकि जिस तरीके से MPPSC इतने दिनों के बाद रिजल्ट या वैकेंसी निकाल रही है, तो इसको अंतिम मौका समझ के आप तैयारी कीजिए। सभी को मेंस के लिए best of luck. Thank you.